ऐसे भिंडी उगाएंगे और घर में यूज करेंगे तो भिंडी ये कढ़ाई में डालते ही गल जाती है इसको बिल्कुल भी ज्यादा इसको ओवरकुक नहीं करना पड़ता और ये भिंडी बहुत टेस्टी बनती है तो भिंडी को अच्छे से वाश करके दम सुखा लेना है एक एक भिंडी सूख जानी चाहिए अगर भिंडी गीली रह गई तो भिंडी बनेगी चिपचिपी तो कहेंगे आपने मुझे बताया ने सूख जाए उसके बाद छोड़े पीसे में भिंडी को काट लेंगे और जो शेप आपको पसंद आप शेप में काट सकते हैं अब हम इसको खुले में उसके बाद एड करेंगे नमा, हल्दी, मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, अभी भिंडी में आपको पता है मैंने अपने टेरी से तोड़ी है तो मैं इसको खुला ही पकाती हूँ उसको मैं कवर नहीं करती और पांस मिनिट में भिंडी बनके रेडी हो जाती है और लास्ट में मैं थोड़ा सा मिर्च पाउडर एड करूंगी भिंडी को और कलर देने के लिए और देखिए बस भिंडी बनके रेडी हो चुकी है और आपको भिंडी कैसी लग रही है comment में बताईएगा आपने मुझे सबजी तोड़ के बनाते हूँ आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज बताईएगा कि आपको कैसा लागा और मेरा एक न्यू चैनल है घर पर बना खाना उसके अंदर मैं इसी तरीके से नई वेजिटेबल्स बना के डालती हूँ नई स्वीट्स डालती हूँ पीजा डोसा सब कुछ बना के डालती हूँ केक के र रेसिपीस भी शेर कर सको और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा यो के एंड में मैं अपने न्यू चैनल का लिंक भी पोस्ट करूंगी तो आप जाके क्लिक कर सकते हैं और फिर मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ तक के लिए